हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में N C E R T class twelfth का मिसलेनियस क्वेश्चन जो इंटीग्रल कैलकुलस के चैप्टर में दे रखा है उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन को सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है? Integration of cos x divided by root under four minus sine square x, इसको इंटीग्रेट करना है। तो इसको कैसे करेंगे? तो सबसे पहले साइन एक्स को टी मान लिए। क्यों माने? क्योंकि अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मेरा कॉस एक्स डी एक्स बन जाएगा, जो कि यहाँ से डी एक्स जो डी टी के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया तो कॉस एक्स डी एक्स का वैल्यू कितना आ गया, डी टी आ गया। तो इसके प्लेस पे मैंने डी टी को पुट किया एंड ये फोर है तो फोर को मैं टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, फिर माइनस और साइन स्क्वायर टी है तो मैंने साइन एक्स को टी मान रखा है तो ये टी स्क्वायर हो गया। तो यहाँ से ये क्या आ गया, ये आ गया d x divided by root under a square minus x square, जिसका इंटीग्रेशन हम जानते हैं क्या होता है, sine inverse x by a, जो कि मैंने फर्स्ट वीडियो में बता रखा है। तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स, यहाँ पे ए के प्लेस पे क्या है, टू है, और एक्स के प्लेस पे क्या है, एक्स के प्लेस पे टी है। तो हो जाएगा ये क्या, sine inverse t by two plus का सी। सी मेरा क्या है, सी मेरा एक इंटीग्रल कांस्टेंट है, और यहाँ से टी का वैल्यू मैंने क्या मान रखा है, साइन एक्स, तो यहाँ पे लिख देंगे sine inverse sine x divided by two plus का सी, जो कि क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर है। Now question number ten, sine के power eight x minus cos के power eight divided by one minus two sine square x cos square x, इसको इंटीग्रेट करना है। तो इसको इंटीग्रेट करने के लिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे साइन एक्स के पावर एट दे रखा है तो इसको मैंने लिख दिया साइन के पावर फोर और इसका स्क्वायर कर देंगे तो ये एट आ जाएगा। तो इसका स्क्वायर कर दिया। ऐसा क्यों किया, क्योंकि हम जानते हैं कि a square minus b square, इसका वैल्यू जो आता है a plus b and a minus b आता है। तो मैंने क्या किया, फिर इसको ए प्लस बी और ए माइनस बी में तोड़ दिया और नीचे जैसा है वैसे ही लिख दिया। नीचे मेरा क्या है, one minus two sine square x into cos square x. Next मैंने क्या किया, साइन के power four x plus cos के पावर फोर एक्स दे रखा है, इसको तोड़ दिया sine square x plus cos square x का होल स्क्वायर माइनस का two sine square x into cos square x. ये कैसे किया मैंने, जैसे कि अगर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर दे रखा है तो इसको लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी। वैसे ही किया मैंने, इसको ए और ये बी हो गया तो इसका होल स्क्वायर हो गया माइनस का टू ए और बी लिख दिया। फिर मैंने क्या किया, साइन के power four x minus cos x के पावर फोर है तो इसको मैंने क्या किया, इसको मैंने ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में तोड़ दिया, तो ये हो गया ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये हो गया। और हम जानते हैं कि sine square x plus cos square x का वैल्यू कितना आता है, वन आता है, तो ये ये सारे वैल्यू कितना आ गए, वन आ गए। और ये मेरा क्या आ गया, as it is sine square x minus का कॉस स्क्वायर एक्स हो गया। और यहाँ पे भी इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, माइनस का two sine square x cos square x, और नीचे जो है सेम टू सेम लिख दिया। फिर ये नीचे का टर्म और ये वाला टर्म सेम आ गया तो कट गया, तो बच गया मेरा क्या, साइन स्क्वायर एक्स माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स। और हम जानते हैं कि साइन स्क्वायर एक्स माइनस का अगर रहे कॉस स्क्वायर एक्स तो क्या आता है, ये आता है माइनस का कॉस टू एक्स। तो ये मेरा हो गया माइनस का cos two x d x. तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन होता है साइन एक्स, तो ये हो गया माइनस का साइन टू एक्स। और यहाँ पे टू एक्स दे रखा है तो अगर टू एक्स को टी मानेंगे, टू एक्स को टी मानेंगे तो डी एक्स का वैल्यू मेरा क्या आ जाएगा, डी टी बाई टू। इसी वजह से ये मेरा क्या आ जाता है, sine two x divided by two plus का सी। ये मेरा आंसर हो गया।